नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study iq में। आज हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं फ्रॉम exam पर्सपेक्टिव। अगर आप कॉम्पिटिटिव exam की तैयारी कर रहे हैं जहां पे सब्जेक्टिव सवाल आते हैं तो this becomes a very very important topic for you. हम लोग बात करने वाले हैं फार्मर प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशन या farmer producer organisation के बारे में, how they can help small and marginal farmers. ये आर्टिकल लिखा गया था सी रंगराजन द्वारा, so it is a very very important input for all of us कि किस तरह farmer producer organisation can help these small and marginal farmers. चलिए डिस्कशन शुरू करते हैं और एक व्यापक विश्लेषण करेंगे और देखेंगे कि किस तरह FPOs मदद कर सकती है हमारे किसानों की। लेकिन इस सबसे पहले मैं हूं आपका दोस्त राहुल साईगांवकर। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हो, you can follow me on the ID Rahul Sai triple two. मेरे टेलीग्राम चैनल का आईडी सेम है, यहाँ पे इस टेलीग्राम चैनल पे आपको इस प्रेजेंटेशन की पीडीएफ मिल जाएगी और ये पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं क्योंकि I am quite sure it will be useful for you. अगर आप कॉम्पिटिटिव exam की तैयारी कर रहे हैं, इस पीडीएफ में आपको एक एफपीओ के ऊपर कंप्लीट डेटा मिल जाएगा। अगर कोई सवाल आ जाएगा तो आप अपनी आइडियाज फ्रेम कर सकते हो, advantages, disadvantages, the status of FPO in India and what are we exactly doing, right. इन सब के अलावा अगर आप Civil Services Examination की तैयारी कर रहे हो तो we have a good news for you. We have a smart course which includes prelims and mains preparation both. हमारी Prelims की Test Series चल रही है जहां पे 40 टेस्ट अवेलेबल आपके लिए। We have EMI facility also available. Please visit our website to know more. चलिए एक ऑब्जर्वेशन करते हैं। ऑब्जर्वेशन क्या है कि इंडिया में फार्मर्स किस तरह के मिलते हैं। इंडिया में farmers small and marginal farmers हैं 86.2%, यानी कि 86% फार्मर्स ऐसे हैं जिनके पास बहुत ही कम जमीन है, यानी कि 0 टू 2 हेक्टेयर्स उनके पास लैंड है। अब इस चीज की वजह से क्या प्रॉब्लम होती है, देखिए टेक्निकल प्रॉब्लम्स में आपको बता दूं की कंसर्न्स, इनएडिक्वेट फार्मिंग और एक्सटेंशन सर्विसेज मिलती है आपको। अगर छोटा फार्म है तो वहां पे आप टेक्नोलॉजी वगैरह नहीं मिलेगी, एक्सटेंशन सर्विसेज नहीं मिलेगी और उनको कैपिटल नहीं मिलेगा, पैसा नहीं मिलेगा, क्रेडिट की प्रॉब्लम्स हो जाती है और अगर ये सब प्रॉब्लम है तो लो इनकम भी होगी। देखिए ये तो टेक्निकल टर्म्स में होगी। चलिए मैं आपको समझा देता हूं कि क्या रियल प्रॉब्लम्स होती है। चलिए मैं एक उदाहरण के समझाता हूं। मैं हूं एक स्मॉल फार्मर और मेरे पास केवल 2 एकड़ जमीन है, राइट, 2 एकड़, I am not talking about 2 hectare, 2 एकड़। अब मेरी जमीन है, उसके बगल में गांव के सरपंच की भी जमीन है, सरपंच के पास 25 एकड़ जमीन है, राइट, और हम दोनों फार्मिंग कर रहे हैं, हम दोनों गेहूं उगा रहे हैं। देखिए सबसे पहले तो मुझे इनपुट चाहिए, मेरे 2 एकड़ में गेहूं उगाना है तो मुझे इनपुट की जरूरत है, तो जितना भी इनपुट लगेगा तो उसके लिए मुझे क्रेडिट चाहिए, तो यहाँ पे मुझे मिलना मुश्किल हो जाएगा क्योंकि एक बिग फार्मर बगल में है तो they can invest very easily. But somehow मैंने मैनेज कर दिया और मैंने गेहूं सोइंग कर दिया, यानी बीज बो दिया। अब बीज बोने के लिए मैं क्या करूंगा, मैं इंडिविजुअली करूंगा, यानी कि 2 बैल रहेंगे, हल चलाऊंगा और सोइंग कर दूंगा, बीज बो दिए। लेकिन बगल में 25 एकड़ वाले सरपंच फार्मर क्या करेंगे, उनके पास टेक्नोलॉजी है, उनके पास क्विकली सोइंग करने की मशीन्स है, यानी कि ट्रैक्टर है, अदर मशीनरीज है, जिससे कि वो लोग बीज भी जल्दी से बो देंगे। तो एक जगह पीछे हो गया, राइट। नेक्स्ट चीज क्या होगी, उनके पास इरिगेशन फैसिलिटीज अवेलेबल है, क्योंकि it's a big farm, he has all the irrigation facilities, a pump is there, pipeline is there. यहाँ पे मेरे पास कुछ नहीं है, I rely on the rain gods, right. अब यहाँ पे भी डिसएडवांटेज भी हूं मैं। अब तीसरी प्रॉब्लम हो गई, थोड़ी सी फसल आ गई, बाई चांस बारिश भी हो गई तो फसल आ गई, तो मुझे अब चाहिए फर्टिलाइजर्स, मुझे अब चाहिए पेस्टिसाइड्स, मुझे अब चाहिए कुछ केमिकल जिससे कि प्रोडक्टिविटी बढ़े। उसके लिए फिर से मुझे क्रेडिट की जरूरत पड़ेगी, तो I will face the problems there. लेकिन big farmer gets it very very easily again, right. उसके बाद में हार्वेस्टिंग करेंगे। देखिए हार्वेस्ट क्या हुआ, मेरे दो एकड़ में समझ लीजिए तीन कुंटल गेहूं आ गया, राइट। तो मैंने हार्वेस्ट करके कुछ करके हार्वेस्ट भी कर दिया। अब बगल में पच्चीस एकड़ में हार्वेस्टिंग कैसे होगी, फिर से टेक्नोलॉजी से हार्वेस्टिंग होगी, हार्वेस्टर्स रहेंगे और उन्होंने समझ लीजिए हंड्रेड क्विंटल गेहूं बना दिया। अब सवाल ये उठता है स्टोरेज का। मैं ये तीन एकड़ गेहूं को स्टोर करने में मुझे परेशानी हो जाएगी, लेकिन उनके पास स्टोरेज फैसिलिटी भी अवेलेबल रह जाएगी, बिग फार्मर्स, राइट। अब फाइनली प्रॉब्लम आती है मार्केटिंग की। मैं ये तीन क्विंटल जो गेहूं है उसको लेके कहां बेचूंगा? अब दोनों ही बेचेंगे एपीएमसी में। अब जो नए फार्म लॉस आए हैं उसके तहत मैं प्राइवेट में भी बेच सकता हूं, लेकिन उससे पहले मैं भी अपने तीन क्विंटल बेचूंगा एपीएमसी में और वो भी तीन क्विंटल बेचेंगे एपीएमसी में। लेकिन डिफरेंस क्या होगा, देखिए मेरे तीन क्विंटल बेचने के लिए ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट मुझे पे करना पड़ेगा ऑब्वियसली, लेकिन एक प्रोबेबिलिटी बहुत हाई है कि अगर कोई हंड्रेड क्विंटल बेच रहा है तो जो ट्रेडर रहेगा वो खुद ही आके उठा भी सकता है माल, राइट। तो बल्क ऑर्डर की एक फायदे होते हैं। अब इन सबसे हमें समझ में क्या आया कि छोटे फार्मर्स की प्रॉब्लम क्या है at multiple level. Credit is a problem, transportation is a problem, availability of technology is a problem, बहुत सारी प्रॉब्लम्स है। अब ये प्रॉब्लम रिजॉल्व हम कैसे कर सकते हैं, ये हम लोगों ने ऑलरेडी आइडेंटिफाई कर दिया है कि स्मॉल marginal फार्मर्स ज्यादा है, तो बहुत सारे इनोवेटिव सॉल्यूशंस लाने की कोशिश करते हैं और उसमें एक इनोवेटिव सॉल्यूशन है farmer producer organisations for small farmers. अब ये एफपीओ का फंडा क्या है, देखिए हम लोगों ने बचपन में सीखा था एक लाठी को तोड़ना बड़ा आसान है, लेकिन जैसे ही आप लाठियों को गुच्छा बनाओगे तोड़ना मुश्किल है, यानी कि स्ट्रेंथ बढ़ जाती है। जब मैंने कहा कि मैं एक छोटा फार्मर हूं, बगल में सरपंच बड़े फार्मर है, राइट, तो उनको काफी फायदे मिल रहे हैं। तो आप बहुत सारे छोटे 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 फार्मर्स को जमा कर कर एक बहुत बड़ा farmer Producer Organisation बनाइएगा, तो इससे क्या होगा, अभी ये ऑर्गेनाइजेशन बन के इनपुट मंगवाएंगे और ऑर्गेनाइजेशन बन के प्रोडक्शन करेंगे, तो इसीलिए इसके काफी फायदे। मैं थोड़ी देर में बात करूंगा किस तरह फायदे आएंगे, लेकिन इंडिया में इस पर्टिकुलर इनोवेटिव सॉल्यूशन को 2011 से ही बढ़ावा दे रहे हैं farmer producer organisation under the SFAC small farmers agri business consortium, जो नाबार्ड के अंडर है। स्टेट गवर्नमेंट्स भी बढ़ावा दे रही है, एनजीओ भी बढ़ावा दे रही है।
अब बात करते हैं farmer Producer Organisation के बारे में। इंडिया में कितने FPOs हैं? एफपीओ का मतलब मैंने आपको बता दिया, छोटे-छोटे फार्मर्स का एक गुट बना दीजिए, it becomes a farmer producer organisation. India में पिछले एक दशक में अप्रोक्सीमेटली 5000 farmer Producer Organisation बन चुके हैं, केवल 5000, राइट। अब इसके अंदर भी अगर आप देखिए 3200 हैं जो रजिस्टर्ड है एज प्रोड्यूसर कंपनीज और बाकी normal cooperative societies etcetera etcetera. तो यानी कि नंबर बहुत ही मिनिस्क्यूल है, बट नॉनदलेस शुरुआत तो हो चुकी है। अब बात करते हैं ये farmer Producer Organisation के फायदे क्या होते हैं। मैंने आपको उदाहरण दिया था, एक सिंगल फार्मर क्या-क्या प्रॉब्लम्स फेस करता है। अगर वही एक सिंगल फार्मर का एक ग्रुप बन जाए तो बेनिफिट क्या होती है? सबसे बड़ा बेनिफिट है cost of production will be reduced. अब ये कैसे होगा? अगर मैं एक सिंगल फार्मर हूं तो मुझे क्रेडिट की प्रॉब्लम होगी, मुझे इनपुट की प्रॉब्लम होगी, तो ये सब प्रॉब्लम अब सब मिलकर फेस कर रहे हैं। यानी कि अगर एक farmer Producer Organisation में समझ लीजिए 100 फार्मर्स है, तो 100 फार्मर्स मिलके अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से बल्क ऑर्डर देंगे इनपुट का, मतलब जो भी बीज चाहिए बल्क ऑर्डर देंगे। तो बल्क ऑर्डर में आपको चीप भी मिलता है, बल्क ऑर्डर में आपको ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी कम होता है आने का। जब आप प्रोड्यूस करोगे, प्रोड्यूस को भी एग्रीगेट कर दोगे, यानी कि आपकी हार्वेस्टिंग इजीली हो जाएगी, सब लोग मिलकर हार्वेस्टिंग करेंगे, एक ही समय पे करेंगे, तो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर सकते हैं, स्टोरेज साथ में हो सकता है, राइट, और बल्क ट्रांसपोर्टेशन कर सकते हैं, जिससे कि आपकी मार्केटिंग कॉस्ट भी रिड्यूस हो जाएगी और पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस भी आपके मिनिमाइज हो जाएंगे, क्योंकि सारी फैसिलिटीज मिल जाएंगी बल्क में, राइट। अब ये farmer Producer Organisation बल्क में चला रहा है, उसके अंदर ऑब्वियसली सबका शेयर रहेगा, इन द सेंस अगर फार्मर ए ने समझ लीजिए 10 क्विंटल प्रोड्यूस किया है तो उनका शेयर वहां पर रहेगा ऑब्वियसली, लेकिन सब मिल के बेच रहे हैं, सब मिल के प्रोड्यूस कर रहे हैं with a known identification of किसका कितना है, राइट। अब सिंपल एडवांटेज क्या होगा? Advantage is of economies of scale. अब इकोनॉमीज ऑफ स्केल केवल फार्मर्स को ही नहीं, फार्मर्स को तो मैंने आपको फायदा बता दिया कि फार्मर्स को सीड का फायदा मिलेगा, बल्क ऑर्डर्स के फायदे मिलेंगे, बल्क ट्रांसपोर्टेशन के फायदे मिलेंगे, इनफैक्ट ट्रांसपोर्टेशन के कॉस्ट रिड्यूस भी कर सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि अगर एक एफपीओ कहे कि मेरे पास भैया 1000 क्विंटल और 1000 टन्स ऑफ वीट है, गेहूं है, तो इसे कोई भी बड़ा ट्रेडर आके खुद ही लेके जाएगा, जिसको भी जरूरत पड़ेगी इतने बड़े ऑर्डर की वो खुद लेकर चला जाएगा, राइट। तो उससे ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी कम हो जाएंगे। अगर Farmer Producer Organisation खुद ही डिसाइड करे कि हम लोग बेचना चाहते हैं ओपनली, तो FPOs are allowed to set up their own market also, तो वो अपना खुद का मार्केट बनाकर बेच भी सकते हैं। इसके अलावा अगर एफपीओ बनेगा, सबको क्रेडिट आसानी से मिलेगा, मॉडर्न टेक्नोलॉजी का एक्सेस मिलेगा, जल्दी कम्युनिकेशन चली जाएगी, क्योंकि अगर 100 फार्मर्स है, आप एफपीओ में न्यूज बता दीजिए कि भैया इतना इतना रेट चल रहा है तुअर दाल का, इतना इतना रेट चल रहा है गेहूं का, तो इमीडिएटली इंफॉर्मेशन डिसेमिनेट हो जाएगी बहुत सारे फार्मर्स के बीच, और फाइनेंशियल रिसोर्स को भी एक्सेस कर सकते हैं, क्योंकि FPO as an organisation can take loans, they can set up their own infrastructure, they can set up their own godowns, they can get their own vehicles, यानी कि ट्रैक्टर या फिर कोई, कोई मशीनरी चाहिए तो मिलकर लेंगे और मिलकर इसको इस्तेमाल करेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज होगी बार्गेनिंग पावर या सोशल कैपिटल भी बिल्ड होगा। यानी कि as an FPO they can bargain more with anybody. They can bargain more with the banks, they can bargain more with the traders, they can bargain more with the private sectors under the so-called farm laws. यानी कि जो फार्म लॉ में ये कहा गया है कि आप प्राइवेट में डायरेक्टली बेच सकते हो, तो अगर एक एफपीओ है तो उसके काफी फायदे होंगे। एज एन एफपीओ वो बार्गेन अच्छे से कर सकते हैं rather than an individual farmer. तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया, एक लाठी को तोड़ना आसान है, तो एफपीओ क्या है, एक लाठियों का गुच्छा है, तो इसको तोड़ना मुश्किल होगा, राइट। अब बेनिफिट्स तो बहुत ज्यादा है, लेकिन अगर इंडिया में बात करें FPOs की, मैंने आपको बताया इंडिया में केवल 5000 farmer Producer Organisation बने हैं पिछले 10 सालों में, तो नंबर काफी कम है, very very few FPOs in India. और मेजॉरिटी जो FPOs है इंडिया में वो नेसेंट स्टेज में। आप किसी भी रिसर्च का डेटा देखिए, इनफैक्ट सी रंगराजन ने अपने आर्टिकल में बहुत सारे रिसर्च का डेटा दिया जहां पे most of them they observe that nascent stage में है farmer producer organisation, low membership है ऑफ द फार्मर्स, और प्रॉब्लम ये है कि टेक्निकल हैंड होल्डिंग में यहां पे बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है फॉर FPOs। जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर एक farmer Producer Organisation है तो सब कुछ वो लोग कर रहे हैं एग्रीगेट में, तो यहां पे उनको टेक्निकल इंफॉर्मेशन की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ेगी। हर एक का शेयर देखना पड़ेगा क्योंकि हर एक के शेयर के हिसाब से उनको प्रॉफिट मिलने चाहिए, उनको, अ, पैसे मिलने चाहिए एटसेट्रा। तो इन सब चीजों में उनकी टेक्निकल हैंड होल्डिंग चाहिए जिसके अंदर प्रॉब्लम्स हैं। साथ ही साथ FPOs का अभी फिलहाल एडिक्वेट कैपिटल और उनको इंफ्रास्ट्रक्चर अभी तक वो बिल्ड नहीं कर पाए हैं। मैंने आपको कहा कि अगर एक farmer Producer Organisation है तो वो अपना खुद से लोन उठा सकते हैं, अपने खुद से इंफ्रास्ट्रक्चर बना सकते हैं, कोल्ड स्टोरेज बना सकते हैं, गोडाउन बना सकते हैं, अपनी ट्रैक्टर्स मशीनरी खरीद सकते हैं, लेकिन प्रॉब्लम है एडिक्वेट कैपिटल नहीं है और एडिक्वेट इंफ्रास्ट्रक्चर अभी तक वो बिल्ड नहीं कर पाए हैं ताकि वो मार्केट को डिस्टॉर्ट कर सके, यानी कि एटलीस्ट मार्केट में अपनी छाप छोड़ सके। ऐसे हमारे यहाँ पे अभी भी फार्मर प्रोड्यूसर्स ऑर्गेनाइजेशन नहीं हुए और ये सब प्रॉब्लम्स आपको नाबार्ड की रिपोर्ट में भी मिलेगी, which I will share with you on my Telegram channel, right. अब इसको रिजॉल्व करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? देखिए, नाबार्ड ने ही आइडेंटिफाई भी किया है बहुत सारी प्रॉब्लम्स और उन्होंने कहा है हमें एक इकोसिस्टम बनाना पड़ेगा for sustainable farmer producer organisation. अब ये कैसे बनाएंगे? सबसे पहली चीज है आप उनको पैसा दीजिए, आप उनको क्रेडिट गारंटी दीजिए, आप उनको इक्विटी दीजिए। ये बहुत जरूरी है कि इंस्टीट्यूशनल फंडिंग मिलनी चाहिए फॉर FPOs। इसके अलावा उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग होनी बहुत जरूरत है, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट कराना। मैंने आपको कहा कि training, technical training, hand holding बहुत ज्यादा जरूरी है। इसके अलावा टेक्निकल सर्विसेज उनको मिलनी चाहिए with respect to, uh, inputs, with respect to planning, with respect to agri services etcetera. साथ ही साथ सरकार का सपोर्ट बहुत जरूरी है, गवर्नमेंट पॉलिसीज का और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का। FPOs को सरकार की स्कीम्स की तरफ से उनको प्रावधान मिलने चाहिए ताकि वो कैपिटल उनको मिले और उस कैपिटल से वो अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करे। साथ ही साथ उनको मार्केटिंग और रिटेलिंग की ट्रेनिंग भी चाहिए। मैंने आपको कहा मार्केटिंग यानी कि क्या केवल एपीएमसी पे वो बेचे, अब वो फार्म लॉस के तहत वो लोग प्राइवेट प्लेयर्स को भी बेच सकते हैं, लेकिन इंडिया में स्पॉट मार्केट भी है, कमोडिटी मार्केट भी है, तो इसकी ट्रेनिंग उनको मिलनी चाहिए। इसके अलावा रिटेलिंग यानी कि डायरेक्ट मार्केटिंग किस तरह किया जाए आपके प्रोडक्ट का, और FPOs किस तरह अपने रूरल रिटेल पॉइंट्स बना सकते हैं, इन सब चीजों पे उनको इनपुट नीडेड है, इन सब चीजों पे उनको कैपिटल इन्फ्यूजन करने की जरूरत है, इन सब चीजों पे उनको ट्रेनिंग और कैपेसिटी बिल्डिंग की जरूरत है, और ये खुद नाबार्ड ने ही बताया है। अब हमारे पास रोड मैप भी है, हमारे पास हम लोगों ने प्रॉब्लम्स भी आइडेंटिफाई की है, तो क्या इसका मतलब है हम कुछ कर नहीं रहे हैं क्या? हम लोग बहुत कुछ कर रहे हैं। देखिए, अगर सरकार की बात करें तो सरकार ने बहुत सारे स्कीम्स भी ओपन कर रखी है। इनफैक्ट नाबार्ड एक नोडल एजेंसी है farmer Producer Organisations को बढ़ावा देने के लिए, और नाबार्ड के दो बहुत ही इंपॉर्टेंट फंड के तहत वो बढ़ावा भी दे रहे हैं। एक फंड है प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन डेवलपमेंट फंड, जिसके तहत वो प्रोड्यूसर, farmer Producer Organisation की डेवलपमेंट करता है। साथ ही साथ उनको बढ़ावा देने के लिए, मैंने कहा कि बहुत ज़्यादा FPOs नेसेंट स्टेज में है, उनको बढ़ावा देने के लिए एक और फंड है produce, producer organisation development and upliftment corpus, जो नाबार्ड के अंडर आता है, जिसमें बहुत सारे करोड़ों रुपए इन्वेस्ट किए जा रहे हैं। डिस्पाइट ऑल दिस बहुत ही कम FPOs India में है और भी FPOs बनने, बनाने की जरूरत है। और इस चीज के लिए सरकार की एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम भी चल रही है। सेंट्रल सेक्टर मतलब 100% फंडिंग केंद्र सरकार से जा रही है। स्कीम का नाम है formation and promotion of farmer produce organisation, जिसका टारगेट है कि इंडिया में 10,000 नए farmer Producer Organisation बनाएं। तो काफी कुछ कर रहे हैं, लेकिन a lot needs to be done yet. और यही कहा है सी रंगराजन ने भी इस पर्टिकुलर आर्टिकल में। उन्होंने कहा है कि farmer Producer Organisation के पास बहुत ज्यादा पोटेंशियल है ताकि वो स्मॉल एंड marginal farmers को बढ़ावा दे, उनकी इनकम बढ़ाए। जो सरकार का भी मोटो है, सरकार ने कहा था कि 2022 तक फार्मर्स की इनकम डबल करेंगे। अभी तक तो फोरकास्ट हम लोग उसका सही से नहीं दे सकते हैं, लेकिन अगर farmer Producer Organisation को बढ़ावा दिया जाए तो एटलीस्ट वो सपना पूरा कर सकते हैं आने वाले सालों में। और यही कहते हैं सी रंगराजन कि farmer producer organisations they have to be encouraged by policy makers and not just policy makers, by other stakeholders also. कैसे? कैपिटल उनको दे, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट उनको मदद करे, टेक्निकल हैंड होल्डिंग करे, इनफैक्ट स्केलिंग अप करे इसका थ्रू आउट द कंट्री, ताकि स्मॉल होल्डर्स बेनिफिट कर सके। और मैंने आपको बताया कि स्मॉल फार्मर्स और marginal farmers कैसे बेनिफिट करेंगे, क्योंकि एक फार्मर प्रॉब्लम बहुत फेस करता है। अगर साथ में आएँगे फार्मर्स, farmer Producer Organisation बन जाएँगे, तो साथ में प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करेंगे, साथ में हेड ऑन प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन भी निकालेंगे और इवेंचुअली उससे इनकम भी उनकी ज्यादा होगी और हमारे किसान ज्यादा प्रॉस्परस बनेंगे। तो hopefully we get to see some rejuvenation in the farmer producer organisation in the coming times. That's it from my side on this part of discussion. Thank you for watching. Jai Hind.